एक लहजा था उसके लहजी के पीछे लहजा आप लोग समझते होंगे एक लहजा था उसके लहजे के पीछे एक चहरा था उसके हस्ते हुए चहरे के पीछे मैं समझता था बस मैं मुखातिब हूँ उससे मुखातिब मतलब जान पैचान मैं समझता था बस मैं मुखातिब हूँ उसी वहाँ कोई और ही पागल था उसकी महबत के पीछे कुछ एक मैंने कविता लिखी थी थोड़ी लंबी है अगर टाइम अगर बढ़ जाया तो माफ करिएगा ये लाइन को सिस्पकार है कि ना जाने क्यों कुछ बातें सोचकर दिल को भड़ लेता हूँ मैं उन्हीं में खोकर दिन बरबाद कर देता हूँ मैं कुछ बातें कह नहीं पाता मैं ये मेरी कमी है तुछ से प्यार कितना करता हूँ ये जदाता नहीं मैं जानता हूँ तुमने जैसा सूचा था वैसा बिल्कुल नहीं हूँ औरों की तरह जेब से अमीर नहीं हूँ क्यों आज सिर्फ पैसों से प्यार तोला जाता है यह समझ पाता नहीं पर तुस्य चाहता कितना हूँ यह जताता नहीं मैं जानता हूँ औरों के माफिक मैं कम बोलता हूँ मगर जितना बोलता हूँ तुमसे सच बोलता हूँ रात को तुमसे बात करके चैन की नीन सोता हूँ मैं पर तुछ से प्यार कितना करता हूँ ये जताता नहीं मैं कई बातें जानकर भी उन्हें दिल में ही रखता हूं, अंदर से ही खुद में ही घुटता रहता हूं मैं, तुम्हारे क्या हुआ पूछने पर कुछ नहीं पागल सब ठीक है कहकर बात टाल देता हूं मैं, पर तुझे खोने के दर से तुझे कुछ कहता नहीं मैं, तुझे च जाता कितना हूं, ये चताता नहीं जब तुम पास रहती हो तो सब कुछ भुला देता हूँ मैं, उस दो पल को अपने जिंदगी बना लेता हूँ मैं, दुखा तो कई बार मेरा दिल तुमसे जाने अंजाने में सही, पर जब कभी भी तुम मुझसे प्यार से बात करती हो, तुझे अपना सा महसूस कर, मुझ्क यहां मरी कासे, दिल तूटे आसे काफी है बह। है हड को यह, जो कहां भुझा रहा है अगा तो सब इमयांने कुछ लिखा था कि मुझरिम मतलब होता है कि जो सक्के दाइरे में हो मुझरिम मतलब होता है जिसका गुना साबित हो गया हो तो उसी पे था कि दुनिया की नजरों में मैं तो बस एक मुल्जिम था मुझरिम बनाया भी तो उसकी अदालत ने मुझे एक और सारी लिखी थी मैंने कि साथ मेरे था कोई इस इश्क के सफर में साथ मेरे था कोई इस इश्क के सफर ने मगर कमबक्त हम सफर ने इस सफर का हम सफर ही बदल दिया एक और सारी भी खतम करता हूं मैं कि वो दिन भी क्या कमाल होगा वो दिन भी क्या कमाल होगा मरे ना होने का तुझे मलाल होगा भरे जवाने में एक बवाल होगा यह हर्फ का मतलब होता है जैस्मेंट ठी है तो भरे जवाने में एक बवाल होगा फिर से तेरे हर्फ पर कोई नया सवाल होगा थैंक यू सो मजज गाइस